आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि interfascicular cambium is situated, okay, यानी कि interfasicular cambium जो होते हैं हमारे, वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। देखो हमारा जो स्टेम होती है उसमें दो तरीके के कैम्बियम्स होते हैं। कौन कौन से? एक होता है इंटरफेसिकुलर, ठीक है, और एक होता है अपना इंट्राफेसिकुलर cambium. अब एक हम डायग्राम कंसीडर करते हैं, जैसे कि मान लो ये हमारी स्टेम है, स्टेम के अंदर आपको प्रेजेंट होता है ये स्टील वाला पोर्शन है, ठीक है, और इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं कैम्बियम, सॉरी वैस्कुलर बंडल्स जो अरेंज होते हैं रिंग्स में। तो इसको थोड़ा हम एनलार्ज कर देते हैं। मान लो कि हमारा क्या है, सिर्फ स्टील वाला पोर्शन, ठीक है, यहाँ पे वैस्कुलर बंडल्स हैं। अब कैम्बियम प्रेजेंट है, यानी कि ये कौन सी स्टेम होगी हमारी, डाइकॉट स्टेम, ठीक है। अब देखो एक कैम्बियम प्रेजेंट होता है हमारा वैस्कुलर बंडल्स के बीच में, यहाँ पे फ्लोएम, यहाँ पे जाइलम, यहाँ पे जाइलम, यहाँ पे फ्लोएम, ठीक है। ये कैम्बियम की स्ट्रिप है, xylem phloem, phloem xylem, and ये हमारा क्या है, कैम्बियम। तो जो वैस्कुलर बंडल हमारा बीच में प्रेजेंट होता है किसके, वैस्कुलर बंडल्स के बीच में, यानी कि in between xylem and phloem, उसको हम क्या कहते हैं, इंट्रा, ठीक है, फेसिकुलर। फेसिकल का मतलब होता है वैस्कुलर बंडल, यानी कि इंट्रा वैस्कुलर बंडल के ही अंदर, ठीक है, इसको हम कहते हैं इंट्रा फेसिकुलर cambium. अब एक कैम्बियम क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे हमारे पेरिसाइकल प्रेजेंट होता है, आपको पता है वैस्कुलर बंडल्स के बाहर यहाँ पे होता है एंडोडर्मिस, ठीक है, और अंदर क्या है, यहाँ पे एंडोडर्मिस के अंदर पेरिसाइकल के सेल। तो जो ये कैम्बियम के साइड वाले एकदम सेल्स हैं पेरिसाइकल्स के, यानी कि ये वाले सेल्स एकदम साइड वाले, ये हो जाते हैं मेरिस्टेमेटिक सारे के सारे, ठीक है, एक सिंगल लेयर हो जाती है मेरिस्टेमेटिक, और ये सेल्स फिर क्या बन जाते हैं, कैम्बियम बन जाते हैं। अब देखो ये जो कैम्बियम है ये वाला हमारा प्रेजेंट है किसके बीच में, दो वैस्कुलर बंडल्स के बीच में, तो इसको हम क्या कहते हैं, इंटर फेसिकुलर cambium, ठीक है। तो बेसिकली हमारा interfasicular cambium जो होता है it is present between two vascular bundles, okay. फिर ये क्या होता है, सारे जो कैम्बियम है ये कंबाइन करके एक पूरी रिंग बना देता है, यानी कि ये एक पूरी रिंग बन जाती है जिसको हम क्या कहते हैं, cambium रिंग, ओके। ये बनाते हैं phloem on the upper side that is secondary phloem and xylem on the lower side that is our secondary xylem, ठीक है। तो ये होती है फिर सेकेंडरी ग्रोथ। तो क्वेश्चन पे चलते हैं वापस। हमें यहाँ पे पूछा था कि interfasicular cambium कहाँ प्रेजेंट होता है, तो जाइलम और फ्लोएम के बीच में नहीं है, बिटवीन वैस्कुलर बंडल्स, ये करेक्ट हो सकता है। आउटर द वैस्कुलर बंडल्स ये ऑप्शन हमारा करेक्ट नहीं है। Inner side of vascular bundles ये ऑप्शन भी हमारा इनकरेक्ट है। It is present between vascular bundles, okay, option second is correct. Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।